मिडलीस्ट में सौधी अरब और इसराइल अमेरिका के सबसे प्रमुख और बड़े सहयोगी है इसके बाद जॉर्डन, UAE, बहरीन, कतर वो मुस्लिम देश हैं जहां पर अमेरिका की अच्छी पैट है लेकिन गाजा युध ने मिडलीस्ट में अमेरिका के सारे समीक रन बिगाड़ दिये क्योंकि अमेरिका सालों से सौधी अरब और इसराइल की दोस्ती कराने में लगा हुआ था लेकिन हमास के हमले की वज़ा से उसकी सारी मेहनत पर पानी फिर गया और अब हिजबूला के प्रमुक हसन नसरला की मौत के बाद इरान लगातार खाड़ी और आरब देशों को इसराइल और अमेरिका के खिलाब भड़काने में लगा हुआ है और इसी कड़ी में इराकी शिया मिलिशिया कतैब साइद अलसुहादा ने धम की दी है कि अगर इसराइल के साथ सीधी जंग छड़ती है तो वो यूनाइटेड अरब अमिरेट्स यानी यूएई पर सीधा हमला कर देगा इसको लेकर प्रतिरोधी गुट के नेता अबू अला अलवालई ने अपने एक ट्वीट में लिखा कि इराक में इसलामी प्रतिरोध अमिरात को खाड़ी में इसराइल के एडवांस बेस के रूप में देखता है और अगर पूर्ण युद्ध छड़ता है तो यूएई हमा आप पहला टारगेट होगा प्रतिरोधी समू का कहना है कि इराक में इसलामिक प्रतिरोध की मिसाइले और ड्रोन्स जो इसराइल के भीतर तक पहुँच चुकी है वो आसानी से वैकल्पिक जगों पर इसराइल के ठिकानों पर आसानी से हमला कर सकती है आपको बता दे कि अलवलेई ने ना सिर्फ यूएई पर हमला करने की धमकी दी है बलकि उसने ये भी कहा है कि वो लिबनान के साथ एक जुटता से खड़े हैं साथ ही वो गाजा में हमास और यमन के हूती को हर तरहा से मदद देंगे इराकी गुट ने ये भी धमकी दी है कि वो अमेरिका, इसराइल और यूएई के हितों पर हमला कर सकते हैं अलवलाई का कहना है कि अगर इलाके में जंग छुटती है तो वो एक तरफ खड़ा नहीं रहेगा बलकि वो इस जंग में सीधे अमेरिका और इसराइल की बरबरता और अपराद के खिलाफ लड़ेगा और नसरल्ला को लेकर वलई ने कहा कि मैंने नसरल्ला से वादा किया था कि आगर आपके एक हजार लड़ाके शहीद होंगे तो हम आपको एक लाग जवान मुहया कराएंगे ये कोई अतिश्योक्ती या अतारकिक बात नहीं है इसराइल अमेरिकी दुश्मन इलाके की एक्ता को अलग करने में सफल नहीं होंगे प्रतिरोधी गुट के नेता का ये भी दावा है कि प्रतिरोधी गुट ने अभी तक अपनी सिर्फ 50 फीजदी ताकत का इस्तेमाल किया है और एरा की मिलिशिया के पास हिजबुला और हूती के जैसी ही ताकत है अमेरिका को लेकर प्रतिरोधी समूने कहा कि हमने 10 साल की लडाई में अमेरिका को शर्मसार करके अपने यहां से ख़देर दिया और हम उन्हें एक बार फिर से एराक सीरिया और पश्चिमी एशिया से बाहर कर देंगे और अगर युद छिर्ता है तो अमेरिका इराक में बंधक है हमारी ताकत खाड़ी और दूसरी जगहों पर अमेरिकी ठिकानों तक पहुँच सकती है इस इलाके में अमेरिका और इसराईल के सभी हिद प्रतिरोधी गुट के लिए वैद टार्गेट होंगे खास्तोर से युएई जिसे हम इसराईल की सबसे पहली ऑपरेशन इकाई मानते हैं ऐसे हालातों में युएई हमारा पहला टार्गेट होगा झालें झालें जिसे हमारा गीन, धुएऌ युएएवेट हैं लोगा है